हेलो फ्रेंड, मैं हूं निक और आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। सो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले आईपीएल का जो टेंथ मैच होने वाला है बेंगलोर वर्सेस कोलकाता के बीच, इसका Dream 11 Team का। सो फ्रेंड, Dream 11 Team देखने से पहले आइए दोनों ही टीमों का playing 11 देख लेते हैं, pitch report के बारे में बात कर लेते हैं, उसके बाद Dream 11 Team देखेंगे। तो यहाँ पे हम लोग सबसे पहले बात करने वाले बेंगलोर टीम के playing 11 का। तो देखिए, ओपनिंग करते हुए पडिक्कल और कोहली आपको दिखाई देने वाले हैं और मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि इन दोनों को ही आप जरूर अपने Dream 11 Team में रखिएगा। पडिक्कल देखिए बड़ी पारी खेल सकते हैं, पिछले साल आपने देखा ही होगा बहुत ही अच्छे फॉर्म में रहते हैं और अभी जो डोमेस्टिक क्रिकेट भी हुआ तो वहाँ पर भी बहुत ज़बरदस्त फॉर्म में रहे थे। सो देखिए, पिछले मैच में उतना अच्छा तो नहीं कर पाए, लेकिन फिर भी मैं बोलूँगा इनको आप जरूर अपनी टीम में रखें। ओपनिंग करने के लिए आएंगे, इनके पास पूरा मौका रहेगा बड़ी पारी खेलने का। बात क्या है विराट कोहली का, तो पिछले दोनों ही मैच में अच्छा परफॉर्मेंस रहा, थर्टी प्लस स्कोर इन्होंने दोनों ही मैचेस में किया हुआ है। सो कोहली को भी जरूर अपनी टीम में रखे। पट्टीदार इस मैच में भी नहीं खेलने वाले हैं। मैक्सवेल आपको चार नंबर बैटिंग करते हुए दिखाई दे देंगे, बहुत ही अच्छे फॉर्म में है और पिछला दोनों ही मैच बहुत ही ज़बरदस्त रहा। लास्ट मैच में तो हाफ सेंचुरी भी करके आ रहे हैं, उससे पहले थर्टी नाइन रनों की इन्होंने बहुत अच्छी पारी खेली थी। सो यहाँ से मैक्सवेल को जरूर अपनी टीम में रखिएगा। A B de Villiers number पाँच पे आते हैं, लेकिन फिर भी अगर आप ट्राई करना चाहें तो कर सकते हैं फ्रेंड, आपको ही पता है एबी डिविलियर कितना खतरनाक प्लेयर हो सकते हैं। सो यहाँ से डिविलियर को ले लीजिएगा। शहबाज का परफॉर्मेंस पिछले मैच में बहुत ही अच्छा रहा था फ्रेंड, अगर आप ट्राई करना चाहें तो कर सकते हैं। डैन क्रिश्चियन इस मैच में नहीं खेलने वाला है, सो डैन क्रिश्चियन को गलती से भी मत ट्राई कीजिएगा। डैन क्रिश्चियन के जगह पे इस मैच में एडम जंपा खेलने वाले हैं, सो डैन क्रिश्चियन को गलती से भी अपनी टीम में मत रखिएगा। बात किया जाए यहाँ से सुंदर, तो सुंदर आपको खेलते हुए दिखाई दे देगा, लेकिन बिल्कुल भी फॉर्म में नहीं है, सो आप सुंदर को छोड़ सकते हैं और इनसे उतना ज़्यादा बॉलिंग फिलहाल करवाया भी नहीं जा रहा और बैटिंग तो उतना अच्छा कर नहीं पा रहे। हर्षल पटेल को जरूर अपनी टीम में रखिएगा, बहुत ही अच्छे फॉर्म में पिछले दो मैच में सात विकेट ले चुके हैं। और जैमिसन का बात किया तो इस मैच में जैमिसन के जगह पे आपको केन रिचर्डसन खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं फ्रेंड्स, तो जैमिसन को गलती से भी अपनी टीम में मत रखिएगा। जैमिसन के जगह पे इस मैच में केन रिचर्डसन खेलेंगे, जो ऑस्ट्रेलिया टीम के एक बहुत ही अच्छे फास्ट बॉलर है, जिन्होंने बिग बैश लीग में भी बहुत ही कमाल का बॉलिंग किया था। सो यहाँ से जैमिसन को मत रखिएगा, इनके जगह पे केन रिचर्डसन खेलने वाले। और चहल का बात क्या है तो पिछले दो मैच से लगातार फ्लॉप हो रहे हैं फ्रेंड। इस मैच में मे बी चहल के जगह पे नवदीप सैनी को खिलाया जा सकता है और चहल स्पिनर है तो एडम जंपा खेल ही रहे डैन क्रिश्चियन के जगह पे, सो स्पिनर का भी कमी विराट कोहली को महसूस नहीं होगा क्योंकि एडम जंपा भी एक लेग स्पिनर है, बहुत अच्छा बॉलिंग करते हैं। और साथ ही साथ डैन क्रिश्चियन के जगह समझिए कि नवदीप सैनी भी आ जा रहा है, वो बहुत अच्छा ऑलराउंडर है, बैटिंग भी कर लेता है। न्यूजीलैंड में आपने देखा होगा नवदीप सैनी का बैटिंग, साथ ही साथ बॉलिंग तो कमाल का करता ही है। सो नवदीप सैनी भी आपको खेलते हुए दिखाई दे देंगे। सो यहाँ से चहल को मत लीजिएगा, इस मैच में रिस्की रहने वाला है। और विराट कोहली बहुत बार ऐसा होता है कि चहल को ड्रॉप भी करते हैं, जैसे आपने इंडिया इंग्लैंड सीरीज में भी देखा होगा दो तीन मैच के लिए चहल को ड्रॉप किया गया था क्योंकि अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया था इन्होंने।
सो अच्छा परफॉर्मेंस पिछले दोनों ही मैच से नहीं रहा है। सो इस मैच में इनका ड्रॉप होने का बहुत ज़्यादा हाई चांसेस है। अगर ये ड्रॉप होते हैं तो इनके जगह पर नवदीप सैनी आपको खेलते हुए दिखाई दे देंगे। और बात करें यहाँ से सिराज का, तो सिराज बहुत ही अच्छे फॉर्म में पिछला दोनों ही मैच से बहुत ज़बरदस्त बॉलिंग कर रहे हैं। सो इनको आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा। बात कर लेते हो कोलकाता टीम के playing 11 का। उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा कि यहाँ तक आपने वीडियो को देख लिया है और अभी तक यार आपने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, क्योंकि आपके एक लाइक और एक सब्सक्राइब से फ्रेंड हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है और आपका लाइक और सब्सक्राइब करना हमारे मेहनत का फल होता है। और सब्सक्राइब करके बेल आइकन का जरूर जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके फ्रेंड। सो बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। तो अब बात करते हैं यहाँ से कोलकाता टीम के playing 11 का। तो देखिए आपको ओपनिंग करते हुए यहाँ पे शुभमन गिल और नीतीश राणा दिखाई दे देंगे फ्रेंड, और दोनों ही बहुत ही अच्छे फॉर्म में। शुभमन गिल ने तो पिछले दोनों ही मैच में हाफ सेंचुरी किया हुआ है। तो एज ए शुभमन गिल को तो जरूर अपनी टीम में रखिएगा। सॉरी नीतीश राणा ने पिछले दोनों ही मैच में हाफ सेंचुरी किया हुआ है, सो नीतीश राणा को जरूर अपनी टीम में रखिएगा। बात क्या है शुभमन गिल, तो शुभमन गिल भी अच्छे फॉर्म में नजर आ रहे हैं फ्रेंड, पिछले दोनों ही मैच में बहुत ज़बरदस्त बॉलिंग करते हुए आ रहे हैं, सॉरी बैटिंग करते हुए आ रहे हैं। और पिछला आप देख सकते हैं लास्ट मैच में तैंतीस रनों की इन्होंने बहुत ही अच्छी पारी खेली थी। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि शुभमन गिल देखिए ओपनिंग करने के लिए आते हैं, इनके पास पूरा मौका रहता है बड़ी पारी खेलने का। सो यहाँ से शुभमन गिल को जरूर अपनी टीम में रखिएगा। बात क्या है राहुल त्रिपाठी का, तो अगर इन्हें आप छोड़ना चाहे तो छोड़ सकते हैं। मॉर्गन को भी छोड़ दिए, पिछले दोनों ही मैच में फ्लॉप रहे हैं। दिनेश कार्तिक को अगर आप ट्राई करना चाहे तो कर सकते हैं, हार्ड हिटर बैट्समैन है। बात क्या है रसेल का, तो रसेल को तो रखना ही पड़ेगा। यहाँ से साकिब अल हसन को भी जरूर अपनी टीम में रखेगा, ये भी आपको खेलते हुए दिखाई दे देंगे। और इस मैच में भी नारायण नहीं खेलने वाले, सो नारायण को गलती से भी अपनी टीम में ट्राई मत कीजिएगा। साकिब भी खेलने वाले बहुत ही अच्छे फॉर्म में। यहाँ से पैट कमिंस को अपनी टीम में रख सकते हैं फ्रेंड, ये भी बहुत ही अच्छा बॉलिंग करे, पिछला दो मैच में तीन विकेट निकाल चुके हैं। सो यहाँ से पैट कमिंस को जरूर अपनी टीम में रखिएगा। हरभजन सिंह इस मैच में नहीं खेलने वाले, हरभजन सिंह के जगह पे इस मैच में आपको कुलदीप यादव खेलते हुए दिखाई दे देंगे। हरभजन सिंह इसलिए नहीं खेलेंगे क्योंकि आप पिछला दोनों ही मैच देख लीजिए, इनसे उतना ज़्यादा बॉलिंग करवाया भी नहीं जा रहा है और बॉलिंग करवाया भी जा रहा है तो इनको विकेट मिल नहीं मिल नहीं पा रहा है फ्रेंड। सो इसी वजह से मे बी इस मैच में हरभजन सिंह के जगह पे कुलदीप यादव आपको खेलते हुए दिखाई दे देंगे। बात के जब वरुण चक्रवर्ती, तो ये आपको खेलते हुए दिखाई दे देंगे, लेकिन फिलहाल हम इनको अपनी टीम में नहीं रखेंगे। और प्रसिद्ध कृष्णा का बात क्या है तो इनका बॉलिंग भी पिछला मैच अगर आपने देखा होगा तो आपको पता ही होगा बॉलिंग उतना कुछ खास रहा नहीं था। चार ओवर में इन्होंने बयालीस रन खर्च कर दिया था फ्रेंड, बहुत ज़्यादा रन खर्च किया था। और आपको ही पता है कोलकाता टीम के पास तीन और फास्ट बॉलर है इंडियन बॉलर, जैसे शिवम मावी हो गया, कमलेश नागरकोटी हो गया, संदीप वॉरियर हो गया, ये भी बहुत ही अच्छा बॉलिंग करते हैं। सो यहाँ पे मे बी प्रसिद्ध कृष्णा के जगह पे आ, मुझे जहाँ तक लगता है कमलेश नागरकोटी को मौका मिल सकता है फ्रेंड, बहुत ज़्यादा हाई चांसेस है। अब बात कर लेते pitch report का, उसके बाद डायरेक्ट देखेंगे Dream 11 Team.
तो देखिए ये मैच भी चेन्नई में होने वाला है और अभी कुछ मैचेस मतलब चेन्नई अभी लास्ट मैच हुआ था, आप देख सकते हैं सिक्स मैच हुआ था इस आईपीएल का, जो बेंगलोर वर्सेस कोलकाता के बीच हुआ था फ्रेंड, जहां पे एक सौ उनचास रन हाईएस्ट गया था, जिसमें सत्रह विकेट फास्ट बॉलर ने निकाला था। पिच देखिए बैटिंग के लिए उतना भी हार्ड नहीं है और रन बन रहे फ्रेंड, ऐसा नहीं है कि रन नहीं बन रहा है। और बात किया जाए बॉलिंग का तो टोटल देखिए यहाँ पे सत्रह विकेट गिरा था, जिसमें से दस विकेट फास्ट बॉलर ने लिया था, तो छः विकेट स्पिनर्स ने भी लिया था। देखिए ऑब्वियसली यहाँ पे फास्ट बॉलर को ज़्यादा विकेट मिलता है, लेकिन स्पिनर्स भी यहाँ पे विकेट निकाल सकते हैं फ्रेंड, आप देख सकते हैं। सो इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखते हुए आज का हमने Dream 11 Team तैयार किया हुआ है। तो आइए अब डायरेक्ट Dream 11 Team देख लेते हैं। तो यहाँ पे हम लोग सबसे पहले बात करेंगे बैटिंग का, उसके बाद ऑलराउंडर का, उसके बाद बॉलर का, उसके बाद विकेट कीपर का। तो सबसे पहले आइए बात कर लेते हैं बैटिंग का। तो बैटिंग में यहाँ से देखिए विराट कोहली को जरूर अपनी टीम में रखिएगा, बहुत ही अच्छे फॉर्म में है। मॉर्गन को छोड़ दीजिए, कुछ खास परफॉर्मेंस अब तक रहा नहीं है। नीतीश राणा ने बहुत इंप्रेस किया है फ्रेंड, इनको आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा। शुभमन गिल को अपनी टीम में रख लीजिए, इन्होंने भी बहुत ज़बरदस्त फॉर्म दिखाया है। पिछले मैच में तैंतीस रन ये भी बनाकर आ रहे हैं और ओपनिंग करने के लिए आते हैं तो इनके पास पूरा मौका रहता है बड़ी पारी खेलने का। साथ साथ शुभमन गिल को जरूर अपनी टीम में रखिएगा। पडिक्कल का बात किया जाए तो देखिए इनका भी आईपीएल का रिकॉर्ड बहुत ही अच्छा है फ्रेंड, और पिछले साल आपने देखा ही होगा और अभी आपने डोमेस्टिक क्रिकेट में भी देखा होगा, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस इनका रहा था। सो यहाँ से पडिक्कल को भी जरूर अपने टीम में रखिएगा। सो बैटिंग में यही चार बैट्समैन को लेंगे, विराट कोहली, नीतीश राणा, शुभमन गिल और पडिक्कल, ये चार आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। करुण नायर नहीं खेलेंगे, जी सिंह नहीं खेलने वाले हैं, एस बेबी नहीं खेलेंगे, राहुल त्रिपाठी खेलते हुए आपको दिखाई दे देंगे। अगर ट्राई करना चाहे तो कर सकते हैं फ्रेंड, तीन नंबर पे खेलेंगे। आर पटीदार नहीं खेलने वाले, एफ एल एन भी नहीं खेलेंगे, पी देशपांडे भी नहीं खेलेंगे और यहाँ से एस प्रभु देसाई भी नहीं खेलने वाले हैं। अब बात कर लेते हैं यहाँ से ऑलराउंडर्स की। तो ऑलराउंडर में यहाँ से रसेल को जरूर अपनी टीम में रखिएगा, बहुत अच्छे फॉर्म में, पिछला मैच में पाँच विकेट लेकर आ रहे हैं। बैटिंग में थोड़ा सा इनको समस्या हो रहा है, लेकिन आपको ही पता है बहुत हार्ड हिटर बैट्समैन है फ्रेंड और किसी भी मैच में बड़ी पारी खेल सकते हैं। सो रसेल को जरूर अपनी टीम में रखिएगा। साकिब अल हसन का भी बॉलिंग बहुत ही अच्छा रहा है फ्रेंड, और पिछले मैच से एक पॉजिटिव चीज़ निकल कर आया कि इनको पाँच नंबर प्रमोट किया गया है फ्रेंड। और फर्स्ट मैच में देखिए इनको सात नंबर पे उतारा गया था, लेकिन पिछले मैच में पाँच नंबर पे उतारा जा रहा है। मतलब हो सकता है अगर पहले बैटिंग करने के लिए आए तो बड़ी पारी भी खेल सकते हैं फ्रेंड। आपने देखा ही होगा साकिब अल हसन एक बहुत अच्छे बैट्समैन भी है और बॉलिंग भी अच्छा करते ही हैं। सो साकिब अल हसन को जरूर अपनी टीम में रखिएगा। सुनील नारायण को छोड़ दीजिए, इस मैच में भी नहीं खेलने वाले। मैक्सवेल आपको हंड्रेड परसेंट खेलते हुए दिखाई दे देंगे और बहुत अच्छे फॉर्म में भी है। सो मैक्सवेल को आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा। डैन क्रिश्चियन इस मैच में नहीं खेलने वाले हैं, मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है। डैन क्रिश्चियन के जगह पे एडम जंपा इस मैच में खेलने वाले हैं। बेन कटिंग नहीं खेलेंगे। सुंदर आपको खेलते हुए दिखाई दे देंगे, लेकिन बिल्कुल भी फॉर्म में नहीं है, लेकर कोई फ़ायदा नहीं होगा, ना ही बॉलिंग उतना अच्छा कर पा रहे हैं, ना ही बैटिंग उतना अच्छा कर पा रहे हैं। वी अय्यर नहीं खेलेंगे। डैनियल सैम देखिए कोविड पॉजिटिव हुए थे और फिलहाल इस मैच में भी नहीं खेलने वाले हैं।
बात किया जाए यहाँ से शहबाज अहमद को, तो शहबाज अहमद आपको खेलते हुए दिखाई दे देंगे, लेकिन आप यहाँ पे मैक्सिमम हम तीन ही ऑलराउंडर ले सकते हैं क्योंकि ऑलरेडी हमने चार बैट्समैन ले लिया है, तीन बॉलर मिनिमम लेना ही पड़ेगा और एक विकेट कीपर लेना ही पड़ेगा। सो मैक्सिमम यहाँ से हम तीन ही ऑलराउंडर के साथ जा सकते हैं। सो हमने तीन बेस्ट ऑलराउंडर लिया हुआ है, और रसेल, साकिब अल हसन और यहाँ पे ग्लेन मैक्सवेल। आप चाहें तो यहाँ से साकिब अल हसन के जगह पे शहबाज अहमद को भी ले सकते हैं फ्रेंड। आपको बहुत कम क्रेडिट में यहाँ पे आपको शहबाज अहमद मिल जाएंगे फ्रेंड, अगर आप लेना चाहें तो ले सकते हैं। आ, लेकिन मुझे ज़्यादा बेटर साकिब अल हसन लग रहा है क्योंकि साकिब अल हसन पूरा चार ओवर बॉलिंग करते हैं फ्रेंड, और शहबाज अहमद का देखा जाए तो पिछले दो मैच में आ, दो ओवर से ज़्यादा इनसे बॉलिंग करवाया नहीं जा रहा है फ्रेंड। मैं भी इस मैच में ज़्यादा बॉलिंग कर भी सकते हैं। सो आपको जो बेटर लगे उसे आप ले सकते हैं। आप या तो आप साकिब अल हसन को ले लीजिए या फिर आप यहाँ से शहबाज अहमद को ट्राई कर सकते हैं। बात करते हैं बॉलर्स की, तो देखिए यहाँ पे ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया कि चहल इस मैच में इनका ड्रॉप होने का बहुत ज़्यादा हाई चांसेस है। चहल ड्रॉप होते हैं तो इस मैच में इनके जगह पे नवदीप सैनी खेलते हुए दिखाई दे देंगे। और पिछला दोनों ही मैच से चहल का परफॉर्मेंस बहुत ही बेकार रहा है, एक विकेट भी अभी तक मिला नहीं है पिछले दोनों ही मैचेस में। सो इसी वजह से इस मैच में चहल का ड्रॉप होने का चांसेस है। सो इसी वजह से फिलहाल चहल को नहीं लेंगे। पैट कमिंस बहुत अच्छे फॉर्म में, इनको जरूर अपनी टीम में रखिएगा। केन रिचर्डसन का इस मैच में खेलने का बहुत ज़्यादा हाई चांसेस है, जैमिसन के जगह पे खेल सकते हैं। यहाँ से हर्षल पटेल को जरूर अपनी टीम में रखिएगा, बहुत अच्छे फॉर्म में है और अभी इनके पास पर्पल कैप भी है फ्रेंड, सबसे हाईएस्ट विकेट इन्होंने लिया हुआ है, दो मैच में सात विकेट ले चुके हैं। एडम जंपा आपको खेलते हुए दिखाई दे देंगे फ्रेंड इस मैच में, और मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया जैम डैन क्रिश्चियन के जगह पे खेलने वाले एडम जंपा। कुलदीप यादव हरभजन सिंह के जगह पे खेलेंगे, जैमिसन के जगह पे इस मैच में केन रिचर्डसन खेलने वाले हैं। प्रसिद्ध कृष्णा का भी बात किया जाए तो पिछला मैच अगर देखा जाए तो बहुत ही बेकार रहा था फ्रेंड, और मे भी ड्रॉप किए जा सकते क्योंकि कोलकाता के पास और भी बहुत सारे फास्ट बॉलर है, शिवम मावी है, कमलेश नागरकोटी है, संदीप वॉरियर है, बहुत बहुत अच्छे अच्छे बॉलर है। सो मे बी प्रसिद्ध कृष्णा को भी ड्रॉप किया जा सकता है फ्रेंड। लॉकी फर्गूसन फिलहाल नहीं खेलने वाले। मोहम्मद सिराज 100% खेलते हुए दिखाई दे देंगे और बहुत अच्छा बॉलिंग भी कर रहे हैं, पिछले दोनों ही मैच में बहुत ज़बरदस्त बॉलिंग रहा है। सो सिराज को जरूर अपनी टीम में रखिएगा। वरुण चक्रवर्ती भी आपको खेलते हुए दिखाई दे देंगे, अगर ट्राई करना चाहे तो कर सकते हैं। हरभजन सिंह के जगह पे इस मैच में फ्रेंड हरभजन सिंह के जगह पे कुलदीप, आप कुलदीप यादव या फिर पवन नेगी में से कोई एक खेलेगा, ज़्यादातर चांसेस यहाँ पे कुलदीप यादव का ही लग रहा है। और बात किया जाए यहाँ से संदीप वॉरियर का तो फिलहाल इनका कोई चांस नहीं है। नवदीप सैनी आपको 100% खेलते हुए दिखाई दे देंगे और प्रसिद्ध कृष्णा के जगह पे कमलेश नागरकोटी आपको खेलते हुए दिखाई देंगे। शिवम अभी नहीं खेलेंगे और वी अरोरा भी नहीं खेलेंगे। अब बात कर लेते हैं विकेट कीपर का, तो देखिए यहाँ पे विकेट कीपर में मेरे पास सिर्फ 8.5 क्रेडिट बच रहा है फ्रेंड। और अगर मान लीजिए ऑलराउंडर में हम यहाँ से साकिब को छोड़ कर भी शहबाज अहमद को भी लेते हैं तो फिर भी हमारे पास 9.5 क्रेडिट ही बचेगा, जिस वजह से एवी डिविलियर को यहाँ पे ले पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा है फ्रेंड। और यहाँ पे अगर आप लेना चाहें तो ले भी सकते हैं, लेकिन आपको थोड़ा बहुत कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। यहाँ से फिर आपको देवदत्त पडिक्कल को छोड़कर किसी और प्लेयर को लेना पड़ेगा, राहुल त्रिपाठी को लेना पड़ेगा, तब आप यहाँ पे ले सकते हो।
आप यहाँ से एबी डिविलियर को ले सकते हो, इस तरीक़ा से करना पड़ेगा। नहीं तो अगर आपको यहाँ से एक बात का आप लोग ध्यान रखिएगा, एबी डिविलियर नंबर पाँच पे बैटिंग करने के लिए आते हैं फ्रेंड, हो सकता है इनका बैटिंग ना भी मिले, क्योंकि अगर मान लीजिए टॉप का मतलब तीन बल्लेबाज अच्छा परफॉर्मेंस कर गए तो इनको ज़्यादा गेंद खेलने के लिए मिलेगा नहीं और हो सकता है बैटिंग ना भी मिले। सो इस बात को आपको ध्यान में रखना होगा। और यहाँ से इसी वजह से फ़िलहाल हम यहाँ से दिनेश कार्तिक को ले रहे हैं और यहाँ से राहुल त्रिपाठी को ना लेकर हम यहाँ से ओपनर बल्लेबाज देवदत्त पडिक्कल को लेंगे। देवदत्त पडिक्कल देखिए हंड्रेड परसेंट इनको बैटिंग मिलेगा ही मिलेगा। और साथ ही साथ यहाँ पे मुझे लगता है कि साकिब अल हसन देखिए एक्सपीरियंस बॉलर है, साथ ही साथ नंबर पाँच पे इनको प्रमोट किया जा रहा है तो बैटिंग भी अच्छा खासा कर सकते हैं। सो इसी वजह से हमने यहाँ से साकिब अल हसन को अपनी टीम में रखा हुआ है। सो देखिए यही हमारी फाइनल Dream 11 Team रहेगी। और यहाँ पे हमने कैप्टन विराट कोहली को बनाया हुआ है फ्रेंड। विराट कोहली मुझे लगता है सबसे भरोसेमंद प्लेयर है दोनों ही टीमों में और अभी पिछले दोनों ही मैचेस में परफॉर्मेंस भी देखा जाए तो बहुत ही अच्छा रहा है। सो कैप्टन के लिए मुझे लगता है विराट कोहली आपके लिए सबसे बेस्ट रहेंगे। और वाइस कैप्टन यहाँ से नीतीश राणा को बना सकते हैं, जिन्होंने पिछले दोनों ही मैच में हाफ सेंचुरी किया हुआ है फ्रेंड और बहुत ही ज़बरदस्त फॉर्म में भी है। सो वाइस कैप्टन के लिए नीतीश राणा सबसे बेस्ट रहेंगे और यहाँ से कैप्टन आप विराट कोहली को बना सकते हैं। इसके अलावा अगर आप मान लीजिए तीन चार टीम बना रहे हैं तो ऐसा कर सकते हैं, पहले टीम में तो आप विराट कोहली को कैप्टन बना दीजिए, वाइस कैप्टन नीतीश राणा को। दूसरे टीम में आप रिवर्स कर सकते हैं, यानी कि दूसरे टीम में आप नीतीश राणा को कैप्टन बना सकते हैं और वाइस कैप्टन विराट कोहली को बना दीजिएगा। जब आप तीसरा टीम बनाइएगा, तीसरा टीम में आप ग्लेन मैक्सवेल को कैप्टन बना दीजिएगा और वाइस कैप्टन रसेल को बना सकते हैं। चौथा टीम में आप रसेल को कैप्टन बना दीजिएगा और वाइस कैप्टन यहाँ से शुभमन गिल को बना दीजिएगा। इस तरीका से मतलब कैप्टन वाइस कैप्टन चेंज करके आप मतलब चार पांच टीम बना सकते हो फ्रेंड। साथ ही साथ कुछ प्लेयर भी चेंजेस कर सकते हो, जैसे कि मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि अगर आपको डिविलियर को लेना है तो फिर यहाँ से आपको पडिक्कल को छोड़कर राहुल त्रिपाठी को लेना पड़ेगा और यहाँ पे दिनेश कार्तिक को छोड़कर फिर आप डिविलियर को ले पाएंगे। साथ ही साथ बॉलिंग में भी थोड़ा बहुत चेंजेस कर सकते हैं ऑलराउंडर में, जैसे साकिब अल हसन के जगह पे शहजाद अहमद को भी ले सकते हैं फ्रेंड। और यहाँ पे बॉलिंग में भी थोड़ा बहुत चेंजेस कर सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे सिराज को अपनी टीम में रखा हुआ है तो आप सिराज के जगह पे किसी और प्लेयर को भी रख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे वरुण चक्रवर्ती हो गया, वरुण चक्रवर्ती को ट्राई कर सकते हैं। सो इस तरीका से मतलब थोड़ा बहुत चेंजेस करके भी फ्रेंड आप चार पांच टीम बना सकते हो कैप्टन वाइस कैप्टन चेंजेस करके। लेकिन देखिए जो मुझे सबसे बेस्ट टीम लगा वो मैंने आपको यहाँ पे दे दिया है फ्रेंड, यही मुझे सबसे बेस्ट टीम लग रहा है और मैं इसी के साथ जाने वाला हूँ फ्रेंड इस मैच में। सो उम्मीद करता हूँ कि ये टीम आप लोग को अच्छा लगा हो। अगर आपके मन में कोई भी डाउट है तो प्लीज़ आप ज़रूर कमेंट कर दीजिए इस वीडियो के नीचे, हम आपके कमेंट का ज़रूर रिप्लाई करेंगे। साथ ही साथ देखिए अगर मैच से पहले मुझे इस टीम में कोई भी चेंजेस करना पड़े तो मैं जो भी चेंजेस करूँगा आप लोगों को Telegram पे बता दूंगा। सो अगर अभी तक आप मेरे Telegram पे ज्वाइन नहीं हुए तो ज्वाइन हो सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने अपने Telegram का लिंक दिया हुआ है।
और लिंक पे आपको क्लिक करके ज्वाइन हो जाना है। अगर लिंक पे क्लिक करने के बाद भी आप Telegram पे ज्वाइन नहीं हो पा रहे तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो, वहाँ पे मैं आपको एक फ्रेश लिंक सेंड कर दूंगा ताकि आप लोग Telegram पे ज्वाइन हो सकें। और इंस्टाग्राम पे मैसेज करने के लिए भी मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अपने इंस्टाग्राम का लिंक दिया हुआ है, सो उस लिंक पे आप क्लिक करके मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो। साथ ही साथ इंस्टाग्राम पे हम लोग पर्सनली बात भी कर सकते हैं फ्रेंड इंस्टाग्राम पे। साथ ही साथ अगर वीडियो आप लोग को अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को दिल से लाइक कर दिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और इस वीडियो को अपने उन दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए जो भी मतलब आप लोग की तरह ही Dream 11 फैंटेसी गेम्स में मतलब इंटरेस्ट रखते हो, सो उन लोगों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए। और साथ ही साथ देखिए जिसका कमेंट मुझे सबसे बेस्ट लगेगा उसके कमेंट को मैं रिप्लाई करने के साथ साथ हार्ट भी देने वाला हूँ और पिन भी मैं करने वाला हूँ फ्रेंड। उसका कमेंट को पिन कर दूंगा ताकि सबसे ऊपर आ जाएगा, सबसे पहले मैं उसका ही कमेंट रहेगा जिसका कमेंट मैं पिन करने वाला हूँ। सो आप लोग कमेंट भी जरूर कीजिए। सो फ्रेंड इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।